हेलो फ्रेंड्स, तो मसाला हमारा कट चुका है। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, शेयर करना फैमिली दोस्तों के साथ। और वीडियो पे न्यू आ गए हो कहीं से तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना। मैं ऐसे ही डेली ब्लॉग, डेली लाइफ, अपनी middle class family, Indian house wife की लाइफ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए अब पराठे बनाऊंगी तो आप लोगों को दिखाऊंगी कि किस तरीके से पराठे बनाती हूँ। बिल्कुल ही फटते नहीं, एकदम बढ़िया चकाचक पराठे बनते हैं। तो वेट करते हैं हस्बैंड का आने का, जब वो आ जाएंगे तभी मैं बनाऊंगी।
तो फ्रेंड्स मेरे हस्बैंड आ चुके हैं, तो मैंने कहा चलो फटाफट से बना लेते हैं पराठे, क्योंकि मैंने आटा लगा के रख लिया था और जो भी मसाले थे मेरे, मैंने सारे आलू में ऊपर से डाल के रखे थे, अभी मिक्स नहीं किए हैं। तो सबसे पहले मैं आलूओं को मिक्स कर लूँगी और उसके बाद पराठे बनाना स्टार्ट करूँगी, क्योंकि आलू के पराठे हो गए, चीला हो गया, ये चीज़ें गर्म अच्छी लगती हैं, ठंडी बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगती हैं। तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों को बताऊँगी कि मैंने ऐसी क्या गलती की है जिससे कि लोग मुझे पागल समझते। पता है बहुत सारे लोग बोलते हैं ये तो पागल है, ये तो पागल है, तो इससे कुछ नहीं आता, ये तो पागल है, ऐसा बोलती है, बोलते हैं सब लोग। तो क्यों बोलते हैं वो मैं आप लोगों को बता दूंगी थोड़ी सी देर बाद, आप लोग वेट करिएगा। तो अच्छे से मैं आलू को मिक्स कर लूँगी और नमक वमक मैंने सारे मसाले जैसे कि लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर सब हमने इसमें ऐड कर दिया है और आटा भी हमारा लग के रख चुका है। तो हमें आलू कैसा पता है, आलू का तो आलू को हमको एकदम ऐसे बारीक नहीं करना, थोड़ा सा मोटा मोटा रखना है। ज़्यादा बारीक करेंगे ना तो पराठों में से बाहर निकल आएगा आलू। तो चलिए अब आलू का पेस्ट हमारा बन चुका है, तो अब हम बनाएंगे पराठे। तो मैंने ले लिया है घी का डब्बा, तो मैं घी के ही पराठे बनाऊंगी। तो मैंने सोचा छः सात पराठे बना बनाने, आठ पराठे, तो घी में ही बना लेती हूँ। तो इस तरीके से मैं लोई बनाती हूँ और उसमें आलू भर के इस तरीके से बंद करके, और आलू के पराठों को बहुत धीरे धीरे से हल्के हल्के हाथों से बेलना है, ये देख लीजिए इस तरीके से। और गैस को एकदम हाई फ्लेम पर रखना है। और एक बात मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स, अगर आप लोग आलू के पराठे बना रहे हो ना, तो ये तवा वाला पराठा वो अच्छे से दोनों साइड सिक जाना चाहिए, उसके बाद उसके बाद ही उस पर तेल या घी आप लोग लगा सकते हो, तो बहुत अच्छे से वो पक जाता है। तो मेरे हस्बैंड पता क्या लेकर आए थे, मेरे हस्बैंड लेकर आए थे पाव, जो कि पाव भाजी वाले लंबे वाले पाव आते हैं ना वो, तो वो वहीं पे करने लगे। तो वो बोल रहे थे कि मैं मसाला भर के, तो आलू का मसाला भर के, नमकीन भर के, मीठी चटनी भर के उसको बनाएंगे, बहुत अच्छे लगते हैं, जैसे कि दाबेली होती है ना, बिल्कुल वैसा। मैंने कहा अच्छा ठीक है। तो बोल रहे थे मेरे लिए आलू का मसाला छोड़ देना। मैंने कहा हाँ मैं छोड़ दूँगी आप। तो वो ये देख लीजिए, ये चिली सॉस है, आलू का मसाला भर लिया, ऊपर से बारीक वाली नमकीन आती है वो उसमें लगा ली, और ऊपर से सोया सॉरी ये चिली सॉस डाल दिया, क्योंकि उनको मीठा सॉस ज़्यादा पसंद नहीं है, चिली सॉस ज़्यादा पसंद है। तो उन्होंने चिली सॉस डाल के इस तरीके से दो बनाए हैं। तो पर मैं, मैंने कहा मुझे भी टेस्ट कराना कैसा बना। सच्ची बहुत ज़्यादा अच्छा बना था, बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। तो उन्होंने अभी दो ही बनाए थे, बाकी के वो बनाए खाने टाइम, जब खाना खाने के लिए बैठेंगे तब। तो अभी वो बस ट्राई करने के लिए बना रहे थे और वो इसलिए बना रहे थे क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था और मैं पराठे बना रही थी और अभी दस बज रहे थे, वो दस बजे आए थे रात को। तो बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे ये वीडियो देख के कि ये वाला नमकीन का पैकेट दिख रहा है, ये वाला पैकेट वो अभी लेकर आए हैं। और बहुत लोग सोच रहे होंगे कि अपने हस्बैंड पे काम करवाती है। तो सच्ची बताऊँ ना मैं, वो एक कुछ भी काम नहीं करती ज़्यादा, मतलब मैं करवाती भी नहीं हूँ, मुझे ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि मैं सारा काम अपने आप ही कर लेती हूँ, घर का, मशीन का, बाहर का, मतलब जो भी काम होता है मैं सारा खुद ही समेट लेती हूँ। तो और वैसे भी वो वहाँ से काम से थक हार के आते हैं, उनका काम ऐसा है मतलब हैवी वजन वाला काम और बहुत ज़्यादा मेहनत वाला काम। तो मैं उनसे खुद ही बोलती नहीं हूँ कि कुछ भी काम करो, अभी तो उनको खाना था और मैं बना रही थी इसलिए, वरना वो मुझसे ही बनवाते। तो ये देख लीजिए, ये है मीठा वाला सॉस यानी कि टमाटर सॉस। तो इस तरीके से हो गया और नमकीन डाल के बस बन गए। और जब तक हमारे पराठे बनना है, खा बस बनाना बाकी थोड़े दो चार और, फिर हम खाएंगे खाना। सच्चे आलू के पराठे। और उस दिन क्या हुआ था कि बरसात बहुत तेज़ हो रही थी और कल बहुत सारी मैंने वीडियो देखे बहुत सारे लोगों के, तो वो बोल रहे थे कि मेरे यहाँ तो बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही, बहुत ज़्यादा। सच्ची बता रही हूँ, कल के डेट में, यानी कल सात तारीख थी ना, आठ तारीख थी कल, कल आठ तारीख थी ना, तो कल आठ तारीख में तो मैंने उनसे बोला मेरे हस्बैंड से कि मुझे भी टेस्ट कराओ, तो वो मुझे टेस्ट करा के चले गए लेके। तो मैंने कहा मैं अभी बना के लाती हूँ पराठे फटाफट से। तो मैं क्या बोल रही थी, हाँ तो मैं ये बोल रही थी कि आठ तारीख को सुबह से लेके रात तक बराबर बरसात हो रही है, थोड़ी सी बंद हो जाती, फिर बादल आ जाते, फिर हो जाती, मतलब इतना ठंडक मौसम है, अगर हम पंखा ना चलाएं तो भी आराम से बैठे हुए हैं, ठंडक से ही महसूस हो रही है। गर्मी तो नाम की भी नहीं है, गर्मी अब जा चुकी है यहाँ से। तो तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों के साथ एक बात शेयर करने वाली थी कि बहुत लोग मुझे पागल समझते हैं, तो आप लोगों को बता दूं क्यों। क्योंकि मैं उनको बोलती हूँ ना, मैं यूट्यूब पे वीडियो डालूँगी और इस तरीके से यूट्यूब पे बहुत कुछ हो सकता है, सारे सपने पूरे हो सकते हैं यूट्यूब के ज़रिए। तो बोलती हैं ऐसा कुछ भी नहीं होता, ऐसा बोलती तो पागल। लेकिन फ्रेंड्स, मैं अपनी तरफ से सारी जितनी मेहनत मुझसे हो सक रही है उतनी मेहनत कर रही हूँ। पहले मैं एक दो दिन छोड़ के वीडियो डालती थी, अब रोज़ वीडियो डालने की कोशिश कर रही हूँ, जबकि मैं इतनी थक जाती हूँ, इतना मैं इतनी थक जाती हूँ, इतना मेरे पास काम होता है फिर भी। तो फ्रेंड्स, जो भी खाने के सामान था, यानी कि जो मैं लेकर आई थी दही, दही और मसाला, और जो कि दही, दही का मसाला होता है ना, छाछ का मसाला वो, और वो आलू उन्होंने बचवाए थे वो, और एक प्याज मांग रहे थे, बोल रहे थे प्याज, प्याज लाओ मैं कट कर लेता हूँ।
मैंने कहा ठीक है। और जब तक मैं थाली वाली पानी मतलब यहाँ पे खाने का जो भी खाने की चीज़ है वो सब यहीं पे मैं इकट्ठा रख लेती हूँ, उसके बाद मैं खाना खाने के लिए बैठूँगी। तो फ्रेंड्स बस यही बोल रही थी मैं सबको बोल बोल के, तो सब लोग क्या बोलते पता है, ये तो पागल है, मुंह पे और पीठ पीछे भी, ये तो पागल है, ऐसा कुछ नहीं होता, ये तो ऐसे ही अपना दिमाग ख़राब कर रही है, इसमें ऐसे ही अपना टाइम बर्बाद कर रही है। तो मैंने कहा मैं कर रही हूँ, मैं बराबर सारे काम टाइम पे कर रही हूँ और मेरे जितना काम तो कोई कर भी नहीं सकता, करने वाले करते हैं, हर कोई नहीं करता। दोपहर में सो खा पी के सो जाते हैं, लेकिन मुझे तो दो मिनट के लिए भी आराम नहीं मिलता है क्योंकि बहुत काम करना पड़ता है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम ऐसे सारा सामान ला के यहाँ पे रख देते हैं और फिर खाना खाने के लिए बैठते हैं। तो फ्रेंड्स ये देख लीजिए, तो अभी मैं क्या करती हूँ, अपनी ड्रेस एक साइड कर देती हूँ जो मैं मशीन का काम करती थी वो, और पराठे में परोस देती हूँ, दही निकाल के दे देती हूँ, और जिसको मीठा खाना वो मीठा खा ले, और जिसको तीखा खाना है मतलब जो मसाले वाला खाना वो मसाले वाला खा ले। तो फ्रेंड्स हम लोग खाना खाने के लिए बैठे हुए हैं। तो ये देख लीजिए मेरे पराठे, और सच्ची बता रही हूँ मेरा एक भी पराठा फटा नहीं, एक भी पराठे से आलू बाहर नहीं आए। मैं बस एक ही ट्रिक्स आप लोगों को साथ शेयर करती हूँ जो होता है वो। तो मैंने जो मीठी वाली चटनी बनाई थी ना, तो वो मेरे हस्बैंड बोल रहे थे कि ये देखो ये चिपक गई है, डक गई है, इसलिए मतलब ऐसी स्मेल सी आ रही है। मैंने कहा ऐसा कुछ नहीं है, पतली चीज़ थोड़ी ना चिपकती है, पतली चीज़ थोड़ी ना रखती है। तो बोल रहे थे कि लग रही है, लग रही है। मैंने कहा गर्म है इसलिए उसमें ऐसा स्वाद आ रहा है। तो ये देख लीजिए, जैसे कि आ, क्या बोलते हैं उसको, जैसे कि दाबेली बनती ना, उसी तरीके से उन्होंने ये इस पाव के बनाए थे। तो पहले मीठी चटनी लगा के, फिर नमकीन लगा के, आलू लगा के, प्याज लगा के, बस सॉस लगा के, बस मतलब कहने का मतलब ये है कि दाबेली एक तरह की उन्होंने दाबेली बना ली थी। लेकिन दाबेली में पाव गोल वाले होते, चौकोर वाले, और ये लंबे वाले पाव थे। वो बना बना के इस तरीके से रख रहे थे कि टेस्ट करके बताओ कैसा बना है। सच्ची में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। ऐसी चीज़ें मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं आजकल के हम लोगों को, पुराने ज़माने के लोगों को दे देंगे ना तो तो बोलेंगे क्या बना दिया, मुझे तो रोटी सब्ज़ी चाहिए वो। और क्या होता है पता है फ्रेंड्स, आजकल हम लोगों को सब्जी के बिना रोटी नहीं खा सकते, लेकिन जो गांव के लोग होते हैं उनको दूध में अचार में चल जाता है। तो ये मैं दही में भाग घर पे नहीं जमाती हूँ, बाहर से लेकर आई थी, क्योंकि अभी मेरी तबीयत भी ख़राब है, थोड़ी सी सर्दी सी लग रही थी, तो इसलिए मैं घर पे नहीं दही जमाती हूँ, बाहर से लाई थी। मैं सिर्फ तीस या तीस रुपये का दही मंगा लिया था, बस इसमें हो गया था। वैसे भी उस दिन मुझे कोल्ड कुछ ज़्यादा हो रहा था, इसलिए मैंने थोड़ा सा ही मंगाया। तो ये देख लीजिए, तो ये बना रहे थे, मैंने कहा चलो मैं तुम्हारी इससे हेल्प कर देती हूँ, वरना आप इसी में लगे रहोगे, पराठे रखे रखे ठंडे हो जाएंगे। फिर हम गरम गरम करने का बनाने का मतलब ही क्या है कि तुम आओ तब तो गरम बनाए थे मैंने, जिससे कि तुम गरम खा सको और उसके बाद भी आपका ठंडा खाओ, क्या मतलब है। तो मैंने कहा मैं तुम्हारी हेल्प कर देती हूँ, तो मैं भी बनाने लग गई। तो पहले पाव ले लिया, उसको कट कर लिया, फिर उसमें चटनी डाल के और आलू का भरता डाल के, प्याज डाल के, नमकीन डाल के, बस इस तरीके से सॉस डाल के बस बना के रख दिया। मैंने कहा चलो अब खा लो। और फिर सुबह में मतलब थोड़े बहुत बचेंगे तो सुबह में नाश्ते में हो जाएंगे, लेकिन थोड़े ही पाव लाए थे, ये नहीं पता मुझे कितने पाव लाए थे, और कम से कम आठ दस पाव होंगे। तो वो छोटे छोटे वाले पाव थे इसलिए ज़्यादा दिख नहीं रहे थे। तो ये मसाला पता आप लोगों को दिखा रहा है, ये छाछ वाला मसाला है, तो आप लोग छाछ में यूज़ कर सकते हो, दही में यूज़ कर सकते हो। तो आज का हमारा खाना इतना ही, फटाफट से हम लोग भी खा लेते वरना पराठे ठंडे हो जाएंगे। अगर आप लोगों को आना तो आ जाइए जल्दी से फटाफट से खाना खाने के लिए बैठते हैं। तो ये देख लीजिए, मैं ये बगल वाली के घर देने जा रही थी, उन्होंने कहा बगल में छोटी लड़की रहती है ना, छोटी सी बच्ची, तो पहले उसको दिया मैंने कहा, उसके बाद खाना खाने के लिए बैठना। मैंने कहा चलो ठीक है, पहले मैं दे आती हूँ उसके, उसके बाद मैं खाना खाने के लिए बैठ जाऊँगी। तो मेरे हस्बैंड और मेरी सिस्टर के हस्बैंड दोनों ने खाना स्टार्ट कर दिया और मैं देने के लिए गई हूँ बगल में। तो आगे मैं भी खाना खाऊंगी। अगर वीडियो आज का आपको लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। और आप लोग मुझे बता सकते हो कि आपको कैसा वीडियो चाहिए, मैं नेक्स्ट ब्लॉग में वैसा वीडियो बना रही।